स्वस्थ भारत की नीव पर ही हम एक सम्रित भारत की परिकल्पना कर रहे हैं। जहवान का अनुसरन करते हुए राष्ट्र द्रिड संकल्प के साथ वैश्विक लक्ष से पांत साल पहले सन दो हजार पचीस तक टीबी मुक्त बनने के लिए प्रतिपध है। जहीं नहीं रोक पाए गा। देश को टीबी मुक्त करने की तिशा में किये गए देश के प्रयासों का एक संकलन है। इसके अलावा एक्स्ट्रा पल्मनरी टीबी के निदान और उपचार के सशक्ती करण हेतु एक्स्ट्रा पल्मनरी टीबी ट्रेनिंग मॉड्यूल का अनावरण किया जा रहा है। ये मॉड्यूल भारत में सरकारी और निजी क्षेत्रों में द्वितिय और तृतिय केर स्थर के स्वास्ति सेवा प्रदाताओं के लिए बनाया गया है। इस मॉड्यूल के द्वारा उन्हें एक्स्ट्रा पल्मनरी टीबी मामनों की पहचान, नोटिफिकेशन, निदान और उपचार के विशय में बहतर प्रशिक्षन दिया जाएगा। इसके अंतरगत परिवार के सदस्यों को निरंतर सहयोग प्रदान करेंगे। उनकी समस्याओं के समाधान के लिए हेल्प लाइन नंबर उपलब्ध करवाए जाएंगे, साथ ही इंटराक्टिव टूल्स और प्रचार सामगरी भी उपलब्ध कराई जाएगी। ये पहल टीबी मुक्त भारत की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। हमारे देश के विकास में गाउं और पंचायत की भूमे का अत्यधिक महत्वपूर्ण रही है। देश से टीबी को जड़ से समाप्त करने हेतु, टीबी मुक्त पंचायत अभियान का शुभारंब किया जा रहा है। इस पहल के माध्यम से पंचायती राज संस्थाओं और स्थानिय ग्रामीर संस्थाओं के सहयोग से हर गाउं को टीबी मुक्त बनाने के लिए कार्य किये जाएंगे। ये अभियान नकेवल भारत को टीबी मुक्त बनाने की दिशा में एक निरनायक भूमिका अदा करेगा, बलके युनिवर्सल हेल्थ कवरिज और सस्टेनिबल डिवलप्मेंट कोल्ड को पूरा करने में भी हमारी मदद करेगा. इलाज से बचाव बहतर है, को सार्थक बनाते हुए, आज बड़े पैमाने पर टीबी निवारक उप्चार रणनीती की भी शुरुवात की जा रही है. टीबी संक्रमन निश्क्रिय रूप से शरीर में रहता है, और किसी भी कारण अगर रोग से लड़ने की शक्ती कम हो जाए, तो ये बीमारी के रूप में सक्रिय भी हो सकता है. टीबी संक्रमित व्यक्ती के लिए अब भारत सरकार टीबी निवारक उप्चार उपलब्ध करा रही है. ये नया 3HP टीबी निवारक उप्चार मात्रत तीन महीने का कोर्स है. इसकी खुराक लगातार 12 हफतों तक हफते में सिर्फ एक बार लेनी होगी. ये उप्चार टी सब मिलकर आगे पढ़ें. एवं हमारे माननिये प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के टीबी मुक्त भारत के संकल्प को एक जन आंदोलन का रोग दे.